हेलो गाइस, मैं हूँ प्रीति और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel I Q students point. And Delhi university के जो एडमिशन है सेशन 2022-23 के लिए वो स्टार्ट करवा दिए गए हैं यूजीपीजी के, ठीक है। तो कैसे आपको एडमिशन करना है, क्या प्रोसेस रहेगा, फ़ीस स्ट्रक्चर वगैरह क्या है और कौन-कौन से कोर्सेज़ के लिए एडमिशन ओपन हुए हैं, ये मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगी, ठीक है। तो क्या करना है उसके लिए, सबसे पहले आप डीयू की जो ऑफिशियल वेबसाइट है ये D U dot A C dot I N, इसको लॉगिन कर लीजिए क्रोम पे जाके। ऑफिशियल वेबसाइट लॉगिन करने के बाद जब आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे जैसे कि आप लोग पढ़ पा रहे होगे, यहाँ पे ऑलरेडी आपके डैशबोर्ड पे लिंक दिया हुआ है एडमिशन 2022 और 23 का, है ना। तो इस पर क्लिक कर देंगे हम। इस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा आपके स्क्रीन पे। नीचे स्क्रॉल करेंगे आप तो नीचे आपको जो है यूजी एडमिशन का है या फिर पीजी एडमिशन, आपको किस चीज़ के एडमिशन से रिलेटेड फॉर्म फिलअप करना है वो आप लोग देख लीजिएगा। मैं आपको बेसिकली पहले ये बता दूँ कि जो अंडर ग्रेजुएट के कोर्सेज़ हैं उसमें फ़िलहाल रेगुलर के एडमिशन स्टार्ट हुए हैं, एसओएल के एडमिशन अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं, थोड़ा सा टाइम लगेगा बट आप लोगों के एडमिशन भी स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन पोस्ट ग्रेजुएट में एसओएल के एडमिशन भी स्टार्ट है, एनसीवेब के भी स्टार्ट हो चुके हैं और रेगुलर के स्टूडेंट्स के लिए भी एडमिशन जो है आप लोगों के वो स्टार्ट करवा दिए गए हैं, ठीक है। अंडर ग्रेजुएट में रेगुलर में जो एडमिशन हो रहे हैं उसके लिए आपको एक एग्ज़ाम देना होगा, एग्ज़ाम आप पास आउट करोगे उसके बाद ही आपका रेगुलर में एडमिशन होगा। क्लियर है। यहाँ जब आप नीचे स्क्रॉल करेंगे इसी वेबसाइट पे तो यहाँ पे जो है प्रोस्पेक्टस भी दिया हुआ है, अंडर ग्रेजुएट का भी और पोस्ट ग्रेजुएट का भी। तो इसको भी डाउनलोड करके आप लोग अच्छे से पहले पढ़ लीजिएगा, पढ़ने के बाद ही अपना examination फॉर्म जो है वो फिल कीजिएगा। थोड़ा सा टाइम ले लीजिएगा पढ़ने में, जब सब कुछ अच्छे से समझ में आ जाए उसके बाद ही अपना एडमिशन फॉर्म फिल करेंगे आप लोग। क्लियर है आपको। उसके बाद यही नीचे देखेंगे आप, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन लिंक भी आपको प्रोवाइड किया हुआ है, जो यूजी के स्टूडेंट्स हैं अंडर ग्रेजुएट कोर्स के और जो पीजी के स्टूडेंट्स हैं, दोनों ही के लिए एडमिशन लिंक यहाँ पे दिया हुआ है। वहाँ पे जाके आप लोग अपना एडमिशन जो है वो कर सकते हो, ठीक है। जो अंडर ग्रेजुएट रेगुलर में एडमिशन लेना चाहते हैं वो इस लिंक पे क्लिक करेंगे। इस लिंक पे क्लिक करने के बाद आपको एक रजिस्ट्रेशन प्रोसेस फॉलो करना होगा। पहले जो अपना प्रोस्पेक्टस है वो पढ़ लीजिएगा यहाँ से। यहाँ पे देखिए प्रोस्पेक्टस दिया हुआ है अंडर ग्रेजुएट कोर्स के लिए भी और पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स के लिए भी। तो आप लोग यहाँ से पहले इसको पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही ये एंट्रेंस टेस्ट का जो फॉर्म है उसको फिल कीजिएगा। उसके बाद आपका एक एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम जब आप पास आउट करोगे तो रेगुलर में आपका एडमिशन हो जाएगा रेगुलर कॉलेज में, ठीक है, जो अंडर ग्रेजुएट के स्टूडेंट्स हैं, राइट। और जो पोस्ट ग्रेजुएट के स्टूडेंट्स हैं वो अगर एसओएल में लेना चाहते हैं या फिर एनसीवेब में या फिर रेगुलर में, तीनों ही कोर्सेज में आप लोग अपना एडमिशन ले सकते हैं। एडमिशन लेने के लिए आपको इस वाले लिंक पे क्लिक करना है, ठीक है। इस लिंक पे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे जैसे इस लिंक पे मैंने क्लिक किया तो कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा आपके स्क्रीन पे। इसको अच्छे से एक बार पढ़ लीजिएगा, यहाँ पे जो जो बातें बताई गई है, जो भी चीज़ें दी गई है, इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। उसके बाद आपको अपना जो फॉर्म है वो फिल करना है। तो जब आप, आप ये इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस जो भी हैं वो जब आप पढ़ लोगे, उसके बाद यहाँ से आप लोग अपना एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हो कि आप उस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए एलिजिबल हो भी या फिर नहीं हो। ठीक है, तो एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए इस पर हम क्लिक कर देंगे। जिस भी कोर्स में हम एडमिशन लेना चाहते हैं, लाइक अगर कोई बैचलर ऑफ एजुकेशन करना चाहता है, बीएड करना चाहता है, एलएलबी करना चाहता है, एलएलएम करना चाहता है, या फिर कोई एमए करना चाहता है, जो भी आपका कोर्स हो, कोई एमकॉम करना चाहता होगा, तो यहाँ पे जो भी कोर्स आप करना चाहते हैं उसको ले लीजिएगा आप लोग। मान लीजिए मैं यहाँ पे बीएड पे क्लिक कर देती हूँ या फिर एलएलबी पे क्लिक कर देती हूँ। एलएलबी पे क्लिक कर दिया मैंने। अब मुझे यहाँ पे बता रहे हैं कि एंट्रेंस देने के लिए मेरा क्या-क्या मिनिमम क्राइटेरिया क्या-क्या होना चाहिए, क्या-क्या रिक्वायरमेंट है। ठीक है, तो उसके लिए देखो कोर्स रिक्वायरमेंट क्या बता रहे हैं। कोर्स रिक्वायरमेंट में यहाँ पे दिया हुआ है, इसको पढ़ लोगे आप। उसके बाद मार्क्स रिक्वायरमेंट यहाँ पे बता रहे हैं क्या रिक्वायरमेंट है वो पढ़ लोगे आप। फिफ्टी परसेंट मिनिमम होना चाहिए और अगर आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के स्टूडेंट हैं तो फोर्टी परसेंट होना चाहिए। तो ऐसे ही इसको पढ़ लेंगे, उसके बाद ही अपना एडमिशन प्रोसेस जो है वो आप कंप्लीट करोगे। उसके बाद यहाँ पे आपको लॉगिन करना होगा पासवर्ड से, ठीक है। और अगर आपके पास पासवर्ड नहीं है, रीसेट पासवर्ड कर सकते हैं अगर आप भूल गए हैं पासवर्ड तो। तो ऐसे ही आपको यहाँ से लॉगिन करके अपना एडमिशन प्रोसेस जो है वो कंप्लीट कर लेना है। तो आई होप आपको अच्छे से सब कुछ समझ में आ गया होगा, बट स्टिल कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, नीचे कमेंट बॉक्स में या फिर टेलीग्राम पे आप हमसे पूछ सकते हैं। सो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही guys. Thanks for the watching this and best of luck all.